हेलो दोस्तों नमस्कार। तो कैसे हैं आप लोग? आज मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं, अगर आप OnePlus 7T smartphone के यूजर्स हैं, यहां पर OxygenOS 11 का नया अपडेट oxygen OS 11.0.2.1 का देखने को मिल जाता है। इस नए अपडेट में क्या कुछ आपको चीज़ें देखने को मिल जाती हैं और क्या कुछ इसमें बग देखने को मिल जाते हैं, सभी के बारे में आज मैं आपसे बात करने वाला हूं। ये वीडियो एक डीप वीडियो होने वाली है इस अपडेट के रिव्यू को लेकर के, जो कि आप लोगों की ही फरमाइश पर लाई गई है, क्योंकि यहाँ पर मैंने तीन दिनों के अंदर काफ़ी कुछ चीज़ें खोजी हैं। इन सब के बारे में मैंने सोचा कि आप लोगों को जानकारी दे दी जाए। तो सबसे पहले बात करूँ तो अगर आप देखेंगे इसके अबाउट फोन सेक्शन के अंदर आपको Android security patch level June month का देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पर काफ़ी अच्छी कमाल की बात है। परंतु जीएमएस पैक कोई भी अपडेट नहीं मिला है, ये आपको फरवरी मंथ का देखने को मिल जाता है। साथ में डिस्प्ले के अंदर अगर आप देखेंगे ब्राइटनेस को कम या ज़्यादा करते हैं तो कोई भी आपको येलो टिंट जैसा इशू देखने को नहीं मिला है। पहले स्क्रीन काफ़ी ज़्यादा येलो हो रही थी और ग्रेस भी हो रही थी, ऐसा कोई भी इशू आप देखने को नहीं मिलता है। साथ में ये कुछ सम केसेस में ही देखने को मिल जाता है अगर आप क्रोम जैसे एप्लीकेशन का यूज करते हैं तो। इसी के साथ आप अगर बैटरी यूजेज को देखेंगे मेरे, तो यहाँ पर मुझे लगभग चार से पाँच घंटे का बैटरी यूजेज देखने को मिल रहा है, परंतु मैं यहाँ पर बता दूं पंद्रह से बीस मिनट का इम्प्रूव भी हुआ है पहले के कंपैरिजन में। इसी के साथ ये आप मेरी कुछ बैटरी की साइकिल देख सकते हैं और यहाँ पर नाइट के अंदर आपको आइडियल में तीन परसेंट ही बैटरी ड्रेन देखने को मिल जाता है, इससे ज़्यादा बैटरी ड्रेन नहीं हो रहा है, जो कि यहाँ पर काफ़ी अच्छी कमाल की बात है। इसी के साथ बैटरी के अंदर आप देखेंगे तो एक नया ऑप्शन भी आपको देखने को मिल जाता है। ऑप्टिमाइजेशन के अंदर टैप करेंगे, ऊपर की तरफ थ्री वर्टिकल डॉट पर टैप करने पर ऑप्टिमाइज पावर कंजर्वेशन का ये जो फीचर्स है वो यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरह से काम कर रहा है। इसको अगर आप इनेबल कर देते हैं तो बैकग्राउंड में जो भी एप्लीकेशन हाई बैटरी कंज्यूम कर रहा होगा वो उसे क्लोज कर देता है। अब भले ही आपकी उसके अंदर कुछ प्रोसेसिंग चल रही हो, ये एक बात की बात है, परंतु वो उस एप्लीकेशन को क्लोज कर देता है बैटरी ज़्यादा ड्रेन करने पर, जो कि आपकी बैटरी को भी सेव करता है और आपको हायर स्पीड भी देता है, जिससे कि आपका डिवाइस लैग भी कम होता है। ये फीचर्स का यूज मैंने जब देखा, जब मैं अपनी फाइल को कॉपी कर रहा था, तो उस दौरान मैंने गलती से फाइल मैनेजर को क्लोज किया ऊपर की तरफ से, तो यहाँ पर ये एप्लीकेशन ही हो, हो गया था। परंतु अब मैं ऐसा कर रहा हूँ तो कुछ भी नहीं हो रहा है। ये यहाँ पर जब करता है जब हाई बैटरी ड्रेन कर रहा हो एप्लीकेशन, तो वो ऐसा जब करता है जब बैटरी ज़्यादा ड्रेन हो रही हो तो। इसी के साथ आपको मैं अपने बैटरी का हायर टेम्परेचर दिखाऊं तो ये 45 डिग्री के ऊपर देखने को मिल जाता है। साथ ही में अगर आपको मैं गैलरी एप्लीकेशन की बात करूं तो यहाँ पर पहले से ज़्यादा इंप्रूवमेंट हो गए हैं। गैलरी में जो भी आपको प्रीव्यू देखने को मिलते हैं वो अब पहले की तरह अटक नहीं रहे हैं, बिल्कुल ही आपको जैसे ही क्लिक करना होता है गैलरी एप्लीकेशन पर वो और वो आपको शो हो जाते हैं कुछ इस तरीके से।
इसी के साथ गैलरी में जो आप जिस जगह पर आप छोड़ देते हैं अपने कलेक्शन को, वो कलेक्शन वहीं पर अब आपको देखने को मिल जाता है। इसका इशू पिछले अपडेट पर हो गया था, इसको लेकर के मैंने आप लोगों को बताया भी था, परंतु वो इशू अब इस अपडेट पर सॉल्व हो गया है, जो कि यहाँ पर काफ़ी अच्छी कमाल की बात है। साथ में फाइल मैनेजर के अंदर अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर कॉपिंग और डिलीटिंग की जो स्पीड है वो तो फास्ट नहीं हुई है, परंतु जो एप्लीकेशन क्रैश हो रहा था कभी-कभी रैंडमली वो यहाँ पर फिक्स हो गया है। इसी के साथ फाइल मैनेजर में भी फिक्सेस की आवश्यकता है काफ़ी ज़्यादा। अगर मैं व्हाट्सएप के अंदर बात करूँ तो आपको एक बग देखने को मिल जाता है। यहाँ पर जो भी आप डेटा अपने किसी और अन्य को भेज रहे होते हैं उस दौरान उसका जो प्रीव्यू है वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्लो प्रीव्यू शो करता है। ये यहाँ पर इशू मुझे देखने को लगा है। साथ में टेलीग्राम के अंदर अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर किसी भी फाइल को आप सेलेक्ट कर रहे होते हैं तो उस दौरान अगर आप बैक आना चाहें तो गेस्चर बिना आपको उस फाइल को सेलेक्ट किए आने नहीं देते हैं। अगर आप ऊपर से नीचे की तरफ स्वाइप डाउन करते हैं तभी आप आ सकते हैं। ये भी एक मुझे इशू देखने को लगा गेस्चर को लेकर के। गेस्चर यहाँ पर बैक गेस्चर वर्क करनी चाहिए, परंतु यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं होता है। साथ में फिंगरप्रिंट की स्पीड भी मुझे ठीक देखने को मिली है। और अगर मैं फेस अनलॉक की बात करूँ तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छा वर्किंग में है। फेस अनलॉक बहुत ही ज़्यादा फास्ट देखने को लग रहा है पहले की तुलना में। अगर आपको इसको देख करके कोई इशू देखने को मिलता है तो आप अपना फेस डेटा या फिर फिंगरप्रिंट डेटा दोबारा से डिलीट करके अटैच कीजिए, उसके बाद आपको ऐसा कुछ भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। साथ में यहाँ पर वाइडवाइन एल वन का जो इशू है आप लोगों को देखने को मिल रहा है अगर, तो सबसे पहले आपको बता दूं आप अपने डिवाइस को एक बार फैक्ट्री डेटा रीसेट करके चेकआउट कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मुझे कोई भी इशू देखने को नहीं मिल रहा है। अगर वाइडवाइन एल थ्री है आपका तो आप ऐसा करके देख लीजिए। अगर फिर भी वो सॉल्व नहीं होता है तो आप ऑक्सीजन अपडेटर के द्वारा फुल अपडेट को सेलेक्ट करिए। उसके बाद अपने डिवाइस पर कुछ इस तरीके से डाउनलोड हो जाने के बाद में सिस्टम और सिस्टम अपडेट पर जाकर के उसे यहाँ से चूज करते हुए अपडेट करा दीजिए। इस दौरान आपका कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा और जो भी इशू होंगे वो यहाँ पर सॉल्व होने के काफ़ी ज़्यादा चांस बढ़ जाते हैं। इस तरीके से आप अपने इस अपडेट को फिक्स भी कर सकते हैं। मुझे लगता है कि अपडेट में ज़्यादा कुछ बग देखने को नहीं लगे हैं। साथ में गेम स्पेस के अंदर मॉनिटर डेटा नाम का फीचर्स देखने को मिल जाता है। अगर आप इस पर टैप कर देते हैं तो आप यहाँ पर F P S, C P U, G P U तीनों ही काउंट कर सकते हैं। क्या स्पीड यहाँ पर एफ पी एस की है और कितना जी पी यू यूज हो रहा है, सी पी यू कितना यूज हो रहा है, ये सब कुछ चेकआउट कर सकते हैं। ये अपडेट पर ये फीचर्स देखने को मिल जाता है। अगर आपको ये फीचर्स देखने को नहीं मिला है तो आप एक बार गूगल प्ले स्टोर के द्वारा गेम स्पेस का अपडेट चेकआउट कर लीजिए और उसे वहां से अपडेट कर लीजिए। उसके बाद आपको यह फीचर्स देखने को मिल जाएगा। मैंने यहाँ पर गेम प्ले किया, उसके बाद कुछ ये यहाँ पर रिजल्ट निकाले हैं जो कि बैटरी ड्रेन कितने कितने समय पर क्या-क्या हो रही है वो आपको अगर मैं दिखाऊं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। सबसे पहले बैटरी का टेम्परेचर नॉर्मल था और उसके बाद में टेम्परेचर धीरे-धीरे करके बढ़ा और उसके बाद टेम्परेचर फिर से नॉर्मल हो गया।
इसी के साथ गीक बेंचमार्क स्कोर की बात करूँ तो यहाँ पर पहले जो मैंने 29 डेट को निकाला था सिंगल कोर पर ये निकला था और उसके बाद मैंने मल्टी कोर भी चेकआउट किया था और जब आज निकाला तो ये कुछ निकल के आया है 719 और 2422 निकल कर आया है, जो कि यहाँ पर एवरेज देखने को मिलता है। परंतु ये काफ़ी चीज़ों पर डिपेंड करता है, इन्वायरमेंटल पर भी कि आपके आसपास का वातावरण में टेम्परेचर कितना है। इसी के साथ यहाँ पर इस गीक बेंचमार्क को चेक करने के बाद जो बैटरी टेम्परेचर निकल के आया वो 40.3 डिग्री सेंटीग्रेड निकल कर आया है। साथ में वन प्लस का डायलर पर जो इशू था उसको भी एडजस्टमेंट यूआई के तौर पर कर दिया गया है। और यहाँ पर कैमरा एप्लीकेशन में कुछ इमेजेस अगर आप फुल स्क्रीन मोड पर ले रहे थे उसमें भी इशू आ रहे थे, उन चीज़ों को भी फिक्स कर दिया गया है, जो कि मैंने यहाँ पर पिक्चर कुछ क्लिक किए हैं, ये उनके आप सैंपल देख सकते हैं। तब तक के लिए कुछ इतना ही। उम्मीद करता हूँ आज की यह जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। इसके लिए आप हमारी वीडियो पर लाइक और कमेंट करना ना भूलें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। थैंक यू. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।